हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? I hope खुश है, मज़े में। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक है। तो आज हम बनाते हैं Veg Manchurian. तो चलिए किचन में और हम बनाते हैं Veg Manchurian. तो ये देखिए मैंने लिया है थ्री कप ऑफ मैंने लिया है पत्ता गोभी। इसको मैंने अच्छी तरह कट करके और वॉश करके इसको मैंने रख लिया है। और वन बाउल में शिमला मिर्च, वन बाउल फूल गोभी, वन बाउल मैंने लिया है कैरेट यानी गाजर, अच्छी तरह से उसे कद्दूकस में मैंने कस लिया है। थ्री टू फोर पीस मैंने लहसुन के अच्छी अच्छी तरह चॉप कर लिया है। और ये देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे हैं और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और पता है मुझे लगता है कि जो चाइनीज़ होता है ना उसमें आप बेस्ट जो होता है ना मतलब वेजिटेबल्स आप बहुत खा सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है चाइनीज़ में, क्योंकि सबको पसंद भी आता है चाइनीज़। और उसमें मेरा तो बहुत ज़्यादा फेवरेट है चाइनीज़, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये देखिए मैं सब मिक्स कर दिया मैंने सब शिमला मिर्च और गाजर लहसुन और फूल गोभी, पत्ता गोभी, मैंने सब इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया। आप इस क्वांटिटी में इसको लीजिएगा। और ये देखिए ये है स्प्रिंग ऑनियन, मतलब आ, हरा वाला प्याज, ठीक है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वन टेबल स्पून मैंने इसमें सॉल्ट ऐड करके हम इसको ट्वेंटी मिनट्स के लिए रख देंगे, ठीक है। अच्छी तरह से इसको मिक्स करके ट्वेंटी मिनट्स के लिए रख देंगे। इसका जितना भी पानी होगा ना वो सब अलग हो जाएगा, क्योंकि फिर अगर आप ऐसे नहीं करेंगे ना तो हमारा जो Manchurian है ना वो बहुत ज़्यादा मतलब पतला पतला सा होगा, वो उतना अच्छा टेस्ट उसमें नहीं आएगा। ये देखिए ट्वेंटी मिनट्स मैंने इसे रेस्ट करने के बाद अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी। ये देखिए इसमें कितना पानी निकल रहा है ना, कितना, ये देखिए कितना ज़्यादा निकल रहा है, ये देखिए, है ना। हम इस तरीके से इसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। और ये देखिए सारा पानी है। और आप ये पानी जो है आटा वगैरह गूंदने में यूज़ करेंगे तो रोटी बहुत टेस्टी बनेगी। ओ मेरा वो गिर भी गया, आ, कोई बात नहीं। तो बस चलिए अब ये हमारा, ये देखिए ये हमारा हो गया ना कितना ड्राई और अच्छा। अब हम इसमें थ्री टेबल स्पून हम इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और थ्री टेबल स्पून हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें मैदा ऐड किया है। बस इसको हम, और इसमें मैंने one tablespoon black pepper and one spoon मैंने इसमें रेड चिली, यह हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसके हम अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरह इसकी एक अच्छी सी बाइंडिंग हो जाएगी ना। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना ये। अब हम इस तरीके इसके, इस तरीके से इसके हम राउंड में गोले बनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये हम इस तरह से राउंड में, ये देखिए, ये हम इस तरीके से सारा Manchurian ऐसे रेडी कर लेंगे। फिर हम इसे, मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे अपना ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। फिर हम इसको बहुत, ये देखिए मेरे तैयार हैं Manchurian बॉल्स। अब ये देखिए इसको मैं मीडियम टू लो फ्लेम पे, और इसे मुझे बिल्कुल लाइट में पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पे, क्योंकि फिर अंदर से कच्चे ना रह जाएं, जो अच्छी तरह पक जाए। ये देखिए तो बस ऐसे ही इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें अच्छी तरह डार्क गोल्डन होने तक या लाइट गोल्डन होने तक इसको पकाइए। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि इसका, ये देखिए ये हमारे कंप्लीट हो गए Manchurian. और Manchurian आप वैसे भी खा सकते हैं, गेस्ट वगैरह आते हैं ना तो मतलब मुझे लगता है कि बहुत अच्छा है, इसमें सारी वेजिटेबल्स, और मुझे तो बहुत ज़्यादा चाइनीज़ मुझे बहुत पसंद है, मतलब मेरा फेवरेट है चाइनीज़। तो ये देखिए हमारी Manchurian बॉल्स रेडी हैं। और अब हम बनाते हैं Manchurian की ग्रेवी। तो चलिए फिर अब हम ग्रेवी की तरफ चलते हैं। तो ये देखिए ये मैंने सब लिया है, ये मैंने हम, हम, मतलब शिमला मिर्च ली है, पीली शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, हरी शिमला मिर्च, प्याज, और ये स्प्रिंग ऑनियन, और ये लहसुन तीन चार पीसेस, और अदरक के मैंने वन इंच अदरक एंड टू टेबल स्पून मैंने इसमें लिया है कॉर्नफ्लोर। इसको मैं पानी डाल के अच्छी तरह इसे मिक्स कर लूँगी। तो बस वेजिटेबल्स अगर आपके पास जो हो तो आप वो ऐड कर लीजिए। ये टू टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है ऑयल, और ये देखिए मैं लहसुन तीन चार जो पीसेस मैंने अच्छे अच्छे तरह से इसे चॉप किए थे। लहसुन से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मतलब Manchurian में। और वन इंच मैंने ये देखिए अदरक को मैंने कट किया, और अब हम इसमें सारी वेजिटेबल्स इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना कलर वेजिटेबल्स का। तो हमें वेजिटेबल्स ना बहुत ज़्यादा पकानी नहीं, बस इसे थोड़ा सौते करना है। और इसको बस हम करने के बाद फिर जो मैंने वो लिक्विड बनाया है ना कॉर्नफ्लोर का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा, मैं I think इसमें सोया सॉस डालना भूल गई हूँ शायद, मे बी मुझे याद नहीं है, बट आप वन या वन एंड हाफ स्पून इसमें सोया सॉस भी आप डालिएगा। पता नहीं स्किप करके ये मैंने डाला है, नो नो मुझे याद नहीं है, बट आप इसमें वन एंड वन हाफ इसमें सोया सॉस भी ऐड कीजिएगा। ये देखिए मैंने डाल दिया कॉर्नफ्लोर। और ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे one spoon red chilli powder, और इसमें one spoon green chilli and ये देखिए ग्रीन चिली सॉस, और red chilli one spoon, one spoon green chilli, two tablespoon हम इसमें डालेंगे केचप, क्योंकि मेरे बच्चे भी शौक से खाते हैं, तो बस टू टेबल स्पून। और अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अच्छा, ग्रेवी आप अपने हिसाब से, अगर आपको ज़्यादा ड्राई चाहिए तो वन कप, और थोड़ा मीडियम चाहिए तो वन एंड हाफ, और ज़्यादा चाहिए तो टू कप, मतलब ठीक है। तो आप ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग आपको कैसे पसंद है। तो ये देखिए अब मैं सारा Manchurian इसमें मैंने ऐड किया, बॉल, Manchurian बॉल। अच्छा, इसको हम एक बॉल आने देंगे, मतलब एक अच्छा सा बॉईल हो जाए, बस अच्छी तरह से बॉईल हो जाए, क्योंकि ज़्यादा बॉईल हम इसे नहीं करेंगे, नहीं तो जो कॉर्नफ्लोर की वजह से ये हमारी ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो बस ये देखिए ये हमारा वो है, ये बस ये हमारा तैयार हो गया Manchurian कंप्लीट। और जब Manchurian आप नूडल्स के साथ और आप फ्राइड राइस के साथ इसे एंजॉय कीजिएगा, ये बहुत यमी लगता है, बहुत ज़्यादा यमी। तो बस मैं इसे सर्व कर रही हूँ और, और बहुत ज़्यादा अच्छा बना था, मतलब मेरे हस्बैंड को तो बहुत पसंद आया है। ये देखिए ये हमारा Manchurian रेडी है, कितना अच्छा लग रहा है ना Manchurian. तो बस वाह, ये स्प्रिंग ऑनियन और मैंने ग्रीन चिली से इसे गार्निशिंग किया है स्प्रिंग ऑनियन से। ये देखिए मेरा Manchurian रेडी है, कितना अच्छा लग रहा है। तो प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.